गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स हम आज सुरू करें क्रांती की सुरुवात अतार्थ जो प्रांच की क्रांती हुई थी उसकी सुरुवात किस तरीके से हुई थी कैसे हुई थी और क्या गया परिवर्तन हुए थे तो पिछले बाग में हम क्या पढ़ चुके हैं कि किन कारणों से लूई सोलवे ने कर बढ़ा दिये थे क्या आप सोच सकते हैं कि उससे उसने ऐसा केसे किया होगा प्राचिन राजतंत्र के समय प्रांचिस समराठ अपनी मर्जी से कर नहीं लगा सकता था अर्था जो राजतंत्र तो था लेकिन अपनी मर्जी से वो टेक्स नहीं लगा सकता था इसके लिए उसे एस्टेट्स जन्दल यानि कि एक परतिनीदी सबा थी जिसे एस्टेट्स जन्दल कहते थे उसकी बेठक बुलानी पड़ती थी तो बेठक बुलाकर नए करों के अपने प्रस्ताओं पर मंजूरी लेनी पड़ती थी अर्था राजा को अगर टेक्स लगाना है तो टेक्स लगाने के लिए एक बेठक होती थी परतिनीदी मंडल की जिसका नाम था एस्टेट्स जन्दल तो वो फिर करों का निर्दारन करती थी एस्टेट्स जन्दल एक राजनितिक संस्ता थी जिसमें तीनों स्टेट्स अपने परतिनीदी बेजते थे अर्था तीनों जो स्टेट होते थे प्रातिमिक दित्ती और तरतेव वो अपने अपने पड़ती निती बेशते थे लेकिन समराट यह निरने करता था कि संस्ता की बेठक कब बुलाई जाए इसकी अंतिम बेठक सन 1614 में बुलाई गई थी अर्था जो कुरांति का समय चल रहा था उसमें जो अंतिम बेठक थी जो टेक्स से सम्मनित थी वो 1614 में बुलाई गई थी फ्रांसी समराट लूई सोलवे ने 5 माई 1789 को नए करों के प्रस्ताओं के अनुमोदन के लिए एस्टेट जनरल की बेठक बुलाई अर्थात नए टेक्स बढ़ाने के लिए उसने बेठक बुलाई तो बेठक बुलाई 5 माई 1789 को परतिनिदियों की मेजबाने के लिए वर्साइ के एक आलिसान भवन को सजाय गया वर्साइ जहां पर बेठक बुलाई जानी है तो वहाँ जो भवन था उसको आलिसान तरिके से सजाया गया पहले और दूसरे इस्टेट ने इस बेठक में अपने-अपने 300-300 परतिनिदि बेजे जो आमने सामने कटारों में बिठाए गयै अर्थात जो पहले और दूसरी जो इस्टेट थी उसके 300-300 प्रतिनिदी थे जो गए और आमने सामने की कतारों में उनको बिठा दिया गया अर्थात आमने सामने की लाइनों में उनको बिठा दिया गया तीसरे स्टेट्स के 600 प्रतिनिदी उनके पीछे खड़े किये गए तीसरे स्टेट का प्रतिनिदित्व कर रहे थे स्टेट जनरल के नियमों के अनुसार प्रतिनिदियों ने मांग रखी यही थे कि अब की बार पूरी सभा द्वारा मद्दान कराया जाना चाहिए जिसमें परतेक सदस्य को एक मत देने का अधिकार होगा यह एक लोगतांतरिक सिद्धान था यानि कि लोगतंतर में यही तो होता है लोगतंतर में क्या होता है अपना मत देने की स्वतंतरता होती है तो इसमें भी एसाई किया गया मत देने की स्वतन तरता रखी गई जिसे मिसाल के तोर पर रूसों ने अपनी पुस्तक The Social Contact में प्रस्तुत किया गया था जब समराठ ने इस प्रस्ताव को स्विकार कर लिया या कर दिया तो तीसरे एस्टेट के परतिनिदी ग्रोध जताते वे सबा से बाहर चले गए तीसरे एस्टेट के परतिनिदी खुद को संपून फ्रांसिसी राष्ट का प्रवक्ता मानते थे 20 जून को ये परतिनिदी वर्साए के इंडोर टेनिस कोर्ट में जमा हुए सामने एक टेनिस कोर्ट था उसमें ये जमा हो गई सारे के सारे उन्होंने अपने आपको नेशनल एसेम्बली गोशित कर दिया उन्होंने अपने आपको जो तीसरा एस्टेट था उसने क्या किया अपने आपको नेशनल एसेम्बली गोशित कर दिया और सपत ली कि जब तक समराट की सक्तियों को कम करने वाला समविदान तयार नहीं किया जाएगा तब तक ऐसेमली बंग नहीं होगी अरताथ जब तक कोई ऐसा मजबूत समविदान नहीं बनाया जाएगा जिसमें समराट की सक्तियों को कम किया जाए जब तक वो वहां से उठेंगे नहीं उनका नेतरतु मिराब्यो और आबे मिराब्यो और आबे से ये ने किया ये दो वेक्तियों के नाम है मिराब्यो का जन्म कुलिन परिवार में हुआ था लेकिन वह सामन्ती विश्यसद्यकारों वाले समाज को खतम करने की जरुवत से सहमत था अर्थाद वू था तो कुलिन परिवार की चुशक्तियां थी उनको समाप्त करना चाहता था उसने एक पत्रिका निकाली और वर्षाई में जुटी बीड के समक्स जोड़दार बासन भी दिये आबे सी ये मूलत पादरी था और उसने तीसरा इस्टेट क्या है शीर सक्षे एक अत्यंत प्रभावसाली परचार पुस्ति का पेंप्लेट लिखी अब देखिए कुछ मतबुन तितियांजे से 1714 में क्या हुआ लुई सोल्वे ने फ्रांस का राजा बनता है सरकारी खजाना खाली हो चुका है और प्राचीन राजतंतर के समाज में असंतोस गरता जा रहा है 1789 में कहाँ वा एस्टेट जनरल का आहान यानि कि जो समविदान है उस्टेट नेसनल असेंबली का गठन करता है और बास्तिल पर हमला देहात में किसानों का विद्रो बास्तिल इक जगा है तो वहाँ पर भी हमला किया गया एक मयतुपून केंद्रेजा हमला किया गया और जो दूर दराज गाओं में रहते थे उन लोगों ने भी विरोध किया किसानों ने 1791 में समराट की सक्तियों पर अंकुज लगाने और सभी मनुशियों को मूलबूत अधिकार परदान करने के लिए सभीदान बनाया जाता है यानि कि 1792 में प्रांस गंडराज्य बनता है सिर काट कर राजा को मार दिया जाता है और जेकोबिन गंडराज्य का पतन प्रांस पर डिरेक्टरी का सासन अरतात एक नई विवस्ता आ जाती है 1804 में नेपोलियन फ्रांस का समराट बनता है और यूरोप के विसाल बुबाग पर कबजा कर लेता है नेपोलियन बनता है 1804 में जो विसाल जो यूरोप का बुबाग पर कबजा कर लेता है 1815 में वाल्टरू में नेपोलियन भी की हार होती है अरता जो नेपोलियन है वो भी हार जाता है इसके बारें देखेंगे कि जिस वक्त नेशनल एसेंबली सभीदान का प्रारूप तयार करने में विवस्ती अरता नेशनल एसेंबली जो सभीदान है उसका प्रारूप तयार कर रही थी उसमें विवस्ती तो पूरा प्रांस आंदोलित हो रहा था कडाके की ठंड के कारण फसल भारी मारी गई और पाव रोटी की कीमतें आसमान चुर रही थी बेकरी मालिक इस्तिती का फायदा उठाते वे जमाकोरी में जुटे बेकरी की दुकानों पर गंटों के इंतजार के बाद गुसाई औरतों की बीड ने दुकान पर दावा बोल दिया दूसरी तरफ समराट ने सेना को पेरिस में फर्वेस करने का आदेश दे दिया था कुरुद बीड ने चोदा जुलाई को बास तिल पर धावा बोलकर उसे नेस्त नाबूद कर दिया अर्था चोदा जुलाई को क्या किया नेस्त नाबूद क्या मतलब बरबाद कर देना या नश्ट कर देना देहाती इलाकों में गाउं गाउं ये अफ़ा फिल गई कि जागीरों के मालिक ने भाड़े पर लठेते को और लुटेरों को गिरे को बुला लिये जो पकी पसलों को तबाह करने के लिए निकल पड़े कई जिलों में भे के आकरांट से होकर किसानों ने कुदालों और बेल्चों से ग्रामें किलों पर आकर्मन कर दिये उन्होंने अन बंडारों को लूट लिया और लगान संबंदी दस्ताविजों को जलाकर राक कर दिया कुलीन बड़ी संक्या में अपनी जागीरे चोड़ कर भाग गए और बहुत होने तो पड़ोशी देशों में जाकर सरनली अतार किसानों के डर से और जब मजदूरों के डर से लोग क्योंगी आंदलने हो रहा था उसमें वो किलों पर हमला कर रहे थे तो उसके डर से क्या लोग अपना इस्तान छोड़ रहे थे और वहां से भाग रहे थे अपनी विद्रोई पर जागी सक्ति का अनवान करके लूई सोलवे ने अंतर नेशनल असम्बली को मानेता दे दी और ये भी मान लिया कि उसकी सत्ता अब से सम्विदान का अंकुष रहे गा चार अगस्त सत्रा से निवासी की रात को असम्बली ने करों करतवयों और बंदनों वाली सामन्ती विवस्ता के उमलिंका आदेश पारित किया पादरी वरक के लोगों को भी अपने विश्यता अदिकार उसको छोड़ देने के लिए विवस्त किया गया धार में करसमाप्त कर दिया गया वो जो टाइट का नामका कर लगता था उसको बंद कर दिया गया और चर्ज के स्वामित वाली भूमी जब्द कर ले गई इस प्रकार कम से कम 20 अरब लिप्रे की समपति सरकार के हाथ में आ गई ठीक है अब बाकिका हम कल पड़ेंगे